Good evening friends, wish you very happy new year. कैसे हो आप सब? और फ्रेंड्स कैसे रहे आपके एग्ज़ाम? तो आज बहुत दिनों बाद ये वीडियो लेके आई हूँ। इस वीडियो में हम जो HP GK के जो क्वेश्चंस हैं, जो 2020 जो अभी एग्ज़ाम हुए हैं, आपको पता है, तो 2020 में जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं उनमें जो पूछे गए हैं, तो उनमें से मैंने 100 क्वेश्चन दिए हैं। और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितने भी आपने अगर मेरी प्रीवियस वीडियोस देखी होंगी तो उनमें से जो है ये नहीं है, मतलब ये डिफरेंट क्वेश्चंस हैं, क्योंकि बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो क्या करते हैं, HP GK का वही सिलेबस करते हैं जो बुक्स में दे रखा है, रेफरेंस बुक में। तो आपने देखा होगा कि जब भी एग्ज़ाम आता है तो जो बुक्स में होते हैं क्वेश्चन बहुत कम आते हैं एज़ कंपेयर टू ये जो सिलेबस जैसे इन्होंने लिख रखा होता है उसके अकॉर्डिंग ही आते हैं, और बुक में बहुत कम सिलेबस दिया होता है। तो इस वीडियो को एंड तक देखें, आपको खुद पता चल जाएगा कि आपको कितने क्वेश्चन आते हैं और कितने नहीं आते हैं। और जो भी फ्रेंड्स 2021 में जो है एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम ये वीडियो करेंगे, तो वीडियो एंड तक देखें। और अभी, अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन पे टिक करें ताकि कोई भी अपडेट हो वो मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Shitidhar is located in which district of HP? Shitidhar किस जिले में स्थित है? तो ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। सेकंड है कोपरा वाटर स्प्रिंग या कोपरा झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ये है कांगड़ा में। थर्ड क्वेश्चन है, Bhai Dona Pai was the slogan of which movement in India? तो जैसे ही इसमें ऑप्शन दे रखे थे, जैसे धामी दे रखा था, तो हमें पता है धामी कोई मूवमेंट नहीं है, ये एक रियासत है। नेक्स्ट है पझोता मूवमेंट, तो आपको पता है जो पझौता मूवमेंट था वो क्या था? वो था क्विट इंडिया मूवमेंट का जो एक्सटेंशन थी वो थी। और भाई दो न पाई ये सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट था। और थर्ड ऑप्शन दे रखा है चंबा, तो आपको पता है चंबा भी जो है एक डिस्ट्रिक्ट है, तो ना धामी था, बी ऑप्शन भी नहीं है क्योंकि वो क्विट इंडिया मूवमेंट का था, और चंबा भी नहीं है, तो इसका ऑप्शन है डी, नन ऑफ दिस, क्योंकि भाई दो ना पाई आपको पता है ये मैक्सिमम बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये हमारे सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट का पार्ट है। नेक्स्ट है fourth question, the Himachal Pradesh private educational institutions regulatory commission act was enacted in which year? हिमाचल प्रदेश निजी शैक्षणिक संस्थान नियमन आयोग अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित हुआ था? तो ये हुआ था 2010 में।
नेक्स्ट है fourth fifth question, agriculture cooperative staff training institute institute in is located in at which place in Himachal Pradesh? तो ये कहाँ पे है? ये है मशोबरा। नेक्स्ट है Dangi is a folk dance of, Dangi किसका लोक नृत्य है? ये है चंबा डिस्ट्रिक्ट का। सेवन्थ क्वेश्चन है Bilaspur past present and future book is written by, किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है आनंद चंद के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following become the became the fifth district of HP? तो पांचवी, पांचवा जिला कौन सा बना था? ये बना था बिलासपुर। तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताने हैं कि चार जिले कौन से बने थे जब हिमाचल प्रदेश, जब हिमाचल प्रदेश बना था तो उस टाइम पे कौन से पार्ट थे हिमाचल प्रदेश के? चार जिले थे, आपको पता होगा चार जिले थे, वो मैंने करवाया भी हुआ है। तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है और उसका आंसर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी। नाइन्थ क्वेश्चन है percentage of ST population of HP to its total population as per census 2011 is, गणना, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का प्रतिशत है, कितना प्रतिशत था? जो हमको पता है जब हमारी जनगणना हुई थी 2011 तो उसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो हुई थी, सॉरी उसकी जो परसेंटेज थी एसटी की, शेड्यूल ट्राइब की, ये थी 5.71%। नेक्स्ट है रांगची गालू पर्वत या रांगची गालू माउंटेन पास कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट है eleventh question, which valley of HP has the distinction of having the highest village in the world? Highest village कौन सा है वर्ल्ड और किस वैली में है? तो ये है स्पीति वैली में। Next question, twelfth question is Tara, sorry Taragiri Himnand या तार, तारागिरी, ऊपर इंग्लिश में तारागिरी लिखा है, नीचे Taragiri glacier is located in which district of HP? तो ये है हमारे लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट है the capital of the capital of Bhajji dominion was located in which district of HP? Bhajji शासन की राजधानी हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित थी? तो ये है सुन्नी में। तो जैसे कि ये आपको पता है ये न्यू क्वेश्चंस है, ये सारे के सारे वैसे न्यू हैं। Next, the last ruler of Kutlehar princely state was, Kutlehar राजसी राज्य का अंतिम शासक कौन सा था? तो ये थे बृजमोहन, बृजमोहन।
नेक्स्ट है गोंडला कास्टल या गोंड गोंडला महल या Gondla Mahal a famous historical place is located कौन से आ, ये किस प्लेस में हिमाचल प्रदेश की? ये है केलांग में। और आपने बताना है केलांग कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, तो कई बार डिस्ट्रिक्ट भी पूछा जा सकता है। अभी जैसे केलांग में पूछा है, डिस्ट्रिक्ट नहीं पूछा है, सिर्फ प्लेस पूछा है। अगर डिस्ट्रिक्ट पूछ लिया वो भी पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following plundered the Jwalamukhi temple in 1365 AD? किसने तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में ज्वालामुखी मंदिर को लूटा था? तो ये ऑप्शन है महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी, फिरोज शाह तल फिरोज शाह तुगलक और नन ऑफ these. इसका ऑप्शन है नन ऑफ these. तो आपने मुझे बताना है किसने लूटा था, ये आपने कमेंट बॉक्स में आंसर देना है इसका। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है चमेरा थ्री जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी इकाई कौन सी है या executive executing agency. Executing agency होती है कि कौन सी एजेंसी के थ्रू जो है ये hydro power electric power project जो है चल रहा है, तो ये है N H P C, N H P C. Next है central university of H P has been established in which year? जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो कब एस्टेब्लिश हुई थी? 2009 में। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है how much distance will be curtailed between Manali and Leh after the completion of Rohtang tunnel project? या रोहतांग सुरंग परियोजना के पूर्ण होने के पश्चात मनाली और लेह के बीच कितनी दूरी कम हो जाएगी? तो ये हो जाएगी 48 किलोमीटर। नेक्स्ट है which of the following is a martial dance performed by the man in HP? Martial नृत्य कौन सा है जो पुरुषों के द्वारा किया जाता है हिमाचल प्रदेश में? आ, तो ये है खरा ख सॉरी खरैत, उजगजामा और चदगे ब्रिकर, चदगे ब्रिकर। तो ये तीनों के तीनों जो है मार्शल नृत्य हैं जो पुरुषों के द्वारा हिमाचल प्रदेश में किए जाते हैं। नेक्स्ट है पुराग फेयर, पुराग मेला कहाँ पे हिमाचल प्रदेश के कौन से प्लेस में सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये है कोटखाई में। और कब किया जाता है? अप्रैल महीने में। किसके ऑनर में? महादेव, महादेव देवता के। Next question, total number of developmental blocks in HP कितने हैं? 78 हैं। नेक्स्ट है ईस्वी तेरह सौ पैंसठ में किस दिल्ली सुल्तान ने नगरकोट का गढ़ घेर लिया? तो ये थे फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक ने। नेक्स्ट है which is the executing agency of Nogli hydro electric project? Nogli hydro electric project की कौन सी है एग्जीक्यूटिव एजेंसी? ये है हिमाचल प्रदेश स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड। और ये कहाँ पे है? नोगली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहाँ पे है ये भी पता होना चाहिए। ये है शिमला डिस्ट्रिक्ट में।
और ये जो नोगली नाला है वो किसके ट्रिब्यूटरी है? सतलुज नदी की, शिमला डिस्ट्रिक्ट में। तो ये भी पूछ सकते हैं, नोगली नाला किसकी ट्रिब्यूटरी है? सतलुज नदी की। नोगली हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहाँ पे है? शिमला में है। और किसके थ्रू चल रही है ये? ये है हिमाचल प्रदेश स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के द्वारा। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, Langdarma, Langdarma is a famous folk dance of which district of HP? तो कहाँ का है ये? है लाहौल स्पीति का। आपको पता होगा लाहौल स्पीति के एक शांत एंड शाबू फोक डांस भी वो भी बहुत फेमस है। तो लंगडारमा जो है ये भी कई बार लंग, लंग धर्मा भी बोल दिया जाता है। तो अभी जैसे अभी पेपर में इनको अलग अलग लिख दिया था लंग डारमा या लंग धर्मा, तो वो आप देख लेना। नेक्स्ट है Ghaggar is a tributary of which river of HP? Ghaggar जो है किस नदी की सहायक नदी है? तो ये है यमुना की। ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ये दगसाई विलेज है वहाँ से, जो शिवालिक हिल्स में पड़ता है हिमाचल प्रदेश के, वहाँ से ओरिजिनेट होती है। तो ये भी एक क्वेश्चन बन जाता है कि कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है घग्गर, जो कि सतलुज की, सॉरी यमुना की ट्रिब्यूटरी है। और कहाँ कहाँ से बहती है ये? फ्लो थ्रू पंजाब और हरियाणा से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the capital of Guler princely state was at which place? Guler राजसी राज्य की राजधानी किस स्थान पर थी? तो ये थी हरिपुर में। नेक्स्ट है in the battle of Sobraon Sikh were defeated by. Sobraon के युद्ध में सिख पराजित हुए थे, तो ये थे ब्रिटिश, या कई बार ईस्ट इंडिया कंपनी भी लिखा होता है। तो कुछ एक बच्चे जो हैं जो सिर्फ रट्टा मारते हैं, मैं उनके लिए बता दूं कि कई बार जो है ब्रिटिश इंडिया कंपनी, ब्रिटिश लिखा होता है, कई बार ईस्ट इंडिया कंपनी होता है। तो कई, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं वो बोलते हैं मैम आपने ब्रिटिश बताया था, ईस्ट इंडिया कंपनी तो नहीं बताया था, तो ये उनके लिए है। तो एक और ये कि ये सबरौन के युद्ध कब हुआ था? 1846 को हुआ था। और किसके और किसके बीच में हुआ था? सिखों और ब्रिटिशर्स के बीच में हुआ था। और इसमें किसकी विजय हुई थी? ब्रिटिश की, और सिख जो हैं वो पराजित हुए थे। तो ये तीन चार क्वेश्चन इसी क्वेश्चन में से बन रहे हैं। नेक्स्ट है twenty ninth question, the office of Lokayukta was founded in HP in which year? कौन से ईयर में जो है स्थापना हुई थी? तो ये हुई थी 1983 को। नेक्स्ट है which is the executing agency of Sai Kothi hydroelectric project in HP? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साई कोठी वाला। अ, तो इसकी एजेंसी है ये एम एस लिखा हुआ है, venture energy technology private limited. और एक और बता दूं, ये साई कोठी हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट और देवी कोठी, देवी कोठी जो है 16 मेगावाट का है और साई कोठी 15 मेगावाट के हैं और ये दोनों के दोनों जो हैं चंबा डिस्ट्रिक्ट में हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है बाहरा यूनिवर्सिटी, कई बार इसको बहारा भी बोल देते हैं, is located in which place in HP? तो ये है बाकना घाट जो कि सोलन में है और ये 2011 द्वारा 2011 में जो है इसकी स्थापना हुई थी, जो रियात एंड बहार ग्रुप है उसके थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोसर सोना चुकसम हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? तो मैंने तो ये पहली बार सुना है ये क्वेश्चन, क्योंकि मैंने, आपने देखा होगा पीछे जो क्वेश्चन डाले थे उनमें नहीं था ये क्वेश्चन। और एक वो और बात आपने देखी होगी, जो पीछे पेपर आते थे उनका पैटर्न बिल्कुल अलग होता था और जो इस बार पैटर्न आ रहे हैं पेपर के, चाहे वो क्लर्क का पेपर है, चाहे वो मतलब जितनी छोटी पोस्ट है उसके लिए भी उनका लेवल जीके का उतना ही टफ है। हम ये नहीं बोल सकते कि हाँ उनको जीके इजी आ रही है या उनको कोई भी सब्जेक्ट इजी आ रहा है, इतना टफ पेपर डाल रहे हैं, I don't know क्या मतलब। अगर हम पीछे देखते हैं तो हमें लगता है कि पीछे वाले बच्चे ज़्यादा थे क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग पूछा जाता था और जो बुक्स होती थी रेफरेंस बुक उनमें से भी आता था। बट अभी तो ऐसा कुछ भी नहीं है, अभी तो आप दो बुक्स पढ़ लो, तीन बुक्स पढ़ लो, कुछ भी नहीं। I don't know कहाँ से पेपर आ रहे हैं इस बार। तो थोड़ा सा ये सारे क्वेश्चन करके जाना ताकि आपका एटलीस्ट जीके, क्योंकि आपने देखा होगा 20 से 25 तक के क्वेश्चन जो है जीके के हर पेपर में पूछे गए हैं। ओके, तो फिर से आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। लोसर सोना चुकसम हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? ये है किन्नौर का। और एक्चुअल में ये एक कृषि उत्सव नृत्य है, नृत्य प्रदर्शन है। और आपको पता है लोसार, लोसर भी बोला जाता है, एल ओ एस ए या लोसार, वो तिब्बती लोगों के नए साल से संबंधित है। आपको कई बार पूछा जाता है कि लोसर क्या है, न्यू ईयर फेस्टिवल के रूप में मनाया जाता है तिब्बती लोगों द्वारा। नेक्स्ट है देव टिब्बा माउंटेन पीक कहाँ पे है? तो देव टिब्बा पर्वत जो है, पर्वत चोटी, ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट है Shimla town was founded by, Shimla town की स्थापना किसने की थी? ये है मेजर कैनेडी द्वारा। नेक्स्ट है विच किस शासक ने मंडी में शिवरात्रि मेले का प्रारंभ किया था, या which ruler commenced Shivratri fair in Mandi? तो ये थे अजवर सिंह जी। नेक्स्ट है नेक्स्ट है, खावली जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश की किस नदी पर निर्मित है? तो ये है ब्यास नदी पर और ये है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट नेक्स्ट है Nirath in Himachal Pradesh is famous for a temple dedicated to which of the following. तो ये हमें पता है सूर्य मंदिर जो है वो कहाँ पे है, निरथ में। तो क्वेश्चन देख लो कैसे पूछा गया है। कुछ बच्चे जो होते हैं उनको रट्टा मारा हुआ है कि सूर्य मंदिर कहाँ पे है, निरथ। बट अगर यही क्वेश्चन घुमा के पूछा जाए, निरथ जो है हिमाचल प्रदेश का एक फेमस प्लेस है, फेमस टेम्पल है, फेमस सॉरी फेमस जगह है किसी टेम्पल के लिए, तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tibetan Institute of Performing Arts is located at which place in HP? तो ये है मैकलोडगंज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Namagan Namagan is a folk dance of the people of which district of Himachal Pradesh? तो ये है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट का। नेक्स्ट है, where is the gurdwara Guru का गुरु का लाहौर लाहौर कहाँ पे है? तो ये है बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट है, Kutlehar state is presently of which district? तो कुटलैहड़ रियासत अब किस जिले का हिस्सा है? तो ये है ऊना डिस्ट्रिक्ट के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is Himachal Pradesh Central Potato Research Institute situated, कहाँ पे है? तो ये है कुफरी में। नेक्स्ट है, where is Lal Chand Prathi Kala Kendra situated, ये कहाँ पे है? ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। ये क्वेश्चन ऐसा है जो मुझे नहीं पता था, तो आप भी लिख के बताना आपको पता था क्या ये? वैसे तो कोई बताता नहीं है बट फिर भी। In which district the highest pass of Himachal Pradesh located, कहाँ पे है? ये लाहौल स्पीति में है। आपने मुझे बताना है हाईएस्ट पास है कौन सा है। नेक्स्ट है, highest district headquarter in Himachal Pradesh is in, ये कहाँ पे है? ये है केलोंग जो कि लाहौल स्पीति में है। नेक्स्ट है, which district of Himachal Pradesh has the highest number of unelectrified village, मतलब ऐसे विलेज जहाँ पे बिजली नहीं है, तो ऐसी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है? तो ये है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Vasheshwar Mahadev temple is located at which place in HP, कहाँ पे है? तो ये है बजौरा में। बजौरा कहाँ पे है? ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। तो अभी आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चों को ये पता होगा कि बशेश्वर महादेव मंदिर जो है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है, बट कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के कौन से प्लेस में है अब वो भी पूछा हुआ है। तो ये है बजौरा और ये लार्जेस्ट स्टोन टेम्पल है कुल्लू का, सबसे बड़ा, मतलब इसको माना जाता है कि सबसे बड़ा जो स्टोन का मंदिर है कुल्लू में ये वो है बशेश्वर महादेव टेम्पल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनवी ने किस अभियान में कांगड़ा के जिले को लूटा था? तो ये था फोर्थ। तो अभी ये पता था सभी को कि महमूद गजनवी ने कांगड़ा किले को कब लूटा था, वो पता है हमें, बट किस अभियान में लूटा था ये नहीं पता था, तो ये है फोर्थ। नेक्स्ट है, बिलासपुर के किस शासक के कुशासन के विद्युत विरुद्ध दांद्रा आंदोलन हुआ था? तो ये हुआ था आनंद चंद के विरुद्ध दांद्रा मूवमेंट। और जो जुग्गा मूवमेंट था वो कहाँ पे हुआ था? वो बिलासपुर में हुआ था। और ये भी कहाँ पे हुआ है? ये भी बिलासपुर में हुआ है। दांद्रा मूवमेंट हुआ, जुग्गा हुआ, ये दोनों बिलासपुर में हुए हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौधरी श्रवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय या सी एस के सिंपली लिखा होता है सी एस के एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी या फिर कृषि विश्वविद्यालय, और सी एस के की फुल फॉर्म है चौधरी श्रवण कुमार। तो ये कब एस्टेब्लिश हुई थी? ये हुई थी 1978 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश अ पर्सपेक्टिव बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये रमेश चौहान के द्वारा है। और अगर आप बुक्स में देखते होंगे, जो भी आपके पास रेफरेंस बुक हैं, तो उनमें ये क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट है, which is the Kumbha festival of hill people of HP. तो एचपी वालों के लिए कौन सा है कुंभ का मेला? आपको पता है जो कुंभ का मेला होता है कब होता है? हमेशा बारह साल के बाद लगता है। तो हिमाचल प्रदेश में कौन सा है? तो आपको पता है भुंडा, भुंडा जो मेला है वो कहाँ बारह साल के बाद लगता है। तो आपने बताना है कि भुंडा जो है ये किसके साथ रिलेटेड है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। नेक्स्ट है, Chamera glacier, sorry Chandra glacier is located in which district of HP? तो ये है लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Vyas cave is situated in which district of HP? तो ये है बिलासपुर जिले में। नेक्स्ट है, the most popular festival in the Bhaga valley. Bhaga कौन सी है? आपको पता है चंद्रभागा वैली कहाँ पे और किससे रिलेटेड है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट को हम बोल देते हैं चंद्रभागा घाटी। तो आपको पता है लाहौल स्पीति में जो है ये है। तो ये गोची त्यौहार जो है मोस्ट पॉपुलर फेस्टिवल है वहाँ का। तो एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि गोची जो है किस वैली से रिलेटेड है या किस डिस्ट्रिक्ट के से रिलेटेड है। नेक्स्ट है, Shilaru stadium is associated with which sports? Shilaru stadium, तो शिलारू जो है हॉकी से रिलेटेड है और ये शिमला से 52 किलोमीटर दूर है। और आपको पता है एक चैल है जो कि हमारे क्रिकेट से रिलेटेड है, और नलदेरा है, नलदेरा जो कि गोल्फ से रिलेटेड है। तो ये सारे के सारे स्टेडियम जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट है which place of HP is famous for heli skiing हिमाचल प्रदेश का कौन सा स्थान हेली स्कीइंग के लिए प्रसिद्ध है? तो ये है मेनली मनाली, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे बर्फ़ गिरती है। तो हेली स्कीइंग मेनली जो है हेलीकॉप्टर स्कीइंग भी कहा जाता है, डाउन हिल स्कीइंग कहा जाता है, या फिर स्नो बोर्डिंग। आपने देखा होगा कि ऐसे प्लेस जहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिरी हो और वहाँ पे हेलीकॉप्टर के थ्रू आपको पहले ले जाया जाता है, फिर वो जो आपने देखा होगा स्किट करते हैं, एक बोर्ड सा होता है उस पर बैठ के लोग, तो उसको हेली स्कीइंग कहा जाता है। तो वो है मनाली में। तो नेक्स्ट है which district headquarter is located at the lowest altitude in Himachal Pradesh. इसके ऑप्शन है बिलासपुर, कुल्लू, हमीरपुर और चंबा। तो ये है बिलासपुर। नेक्स्ट है Indrasan mountain peak is located in which district of HP. तो ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है Kalika Kund water spring is located in which district of HP. तो ये है चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है लालूनी जोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? लालूनी जोत, तो ये है लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट है in which year Guru Gobind Singh visited Mandi, का विजिट किया था 1697 को। नेक्स्ट है which movement take place in Bilaspur, तो ये है जुगा आंदोलन। मैंने बोला जुगा मूवमेंट जो है ये हुआ था बिलासपुर में, तो आपने मुझे बताना है किस सन में हुआ था, कब हुआ था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following receive the national award for master craftsman in 1965, कि uh, 1965 में मास्टर क्राफ्टमैन राष्ट्र पुरस्कार जो है किसे प्राप्त हुआ था? तो ये थी महेशी देवी, तो इनको जो है राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ था। तो आई थिंक फ्रेंड्स काफ़ी अब ये लंबी वीडियो बन चुकी है, तो हम आगे के क्वेश्चन जो हैं 65 से ऑनवर्ड जो है हम कल करेंगे, क्योंकि नेट भी बहुत ज़्यादा लगता है। अभी वीडियो जो है रोटेट होगी, उसके बाद कंप्रेस होगी, उसके बाद ये अपलोड होगी, तो इतना नेट है नहीं, तो इसलिए अभी इतनी वीडियो पे ही हम स्टॉप करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, कल ये जो है डाल दूँगी। और जो भी फ्रेंड्स मेरे मेडिकल से रिलेटेड हैं उनके लिए मैं बता दूं, अभी मेडिकल का सिलेबस जो है मैं करवाना शुरू करूंगी, मेडिकल प्लस केमिस्ट्री, तो उसके लिए आप रेडी रहिए। और जो भी तैयारी कर रहा है टेट की या कमीशन की, तो वो वहाँ से कर सकता है। और मेनली वही क्वेश्चन जो है मैं करवाऊंगी जो मेनली पूछे जाते हैं, जो बार बार रिपीट हो रहे हैं। मेडिकल का तो आई थिंक मैं पूरा ही सिलेबस करवाऊंगी, और केमिस्ट्री के मेन जो हैं, जो न्यूमेरिकल मेंस जो मेन पूछे जाते हैं वो आपको मिल जाएंगे मेरे चैनल पे। तो अभी मैंने जो है ये वीडियो तैयार करना शुरू कर दी हैं उनके लिए भी, तो आप देखते रहें, वो भी मैं अपलोड करूँगी बहुत जल्दी। तो अभी ये जीके का सिलेबस एक बार मैंने कहा डाल दूँ, क्योंकि जो बच्चे आगे तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कल भी डेट शीट निकल चुकी है, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो thank you so much friends for your support, और अच्छे से अपना नया साल मनाइए, खुश रहिए और खुशियाँ बांटिए। Thank you so much friends, good night.